बुलुश्री प्राणनाथ प्यारे की बुलुश्री सत्गुरु महाराज की प्राणदहार आत्मसम्मेंदी सुन्दर साथ जा कल की चर्चा में हमने बिहारी जी और श्री जी की मत भिनता का प्रसंग सुना कि किस प्रकार अब बिहारी जी ने श्री जी को ये कह करके कि तुम मेरी बात नहीं मानते मेरे नियंत्रण में नहीं आते उने समाज से भैस्कृत करने की बात कही है किस प्रकार सुरत के सुन्दर साथ ने स्रीजी से आगरह किया कि अब धर्म की बागदोर आप समा लिये और हम सब आपके साथ हैं और सूरत से पांट सो सुन्दर साथ की जमाद निकलती है जो एहमदाबाद चार दिन रहे करके सूरत पहुंचती है और वाइस दिन तक सूरत में रहती है और उसके बाद स्रीजी साइत सब सुन्दर साथ आगे की और प्रस्थान करते हैं और इसी बीज केशो भट जी की जागनी का भी प्रसंग हमने सुना था और कल अंतिम में हमने चोपा ही तो हो रही थी जिसे आज हम पढ़ रहे हैं थाना धाप्या सिद्धपुर में के सवभट के घर धाम चर्चा नित हो वही साथ रहया पकर साथ रहया पकर अब सिद्धपुर से मेरते पहुंचे धाए अब श्री जी सुन्दर साथ के साथ सिद्धपुर से चल कर मेरता पहुंचते हैं मेरता जो कि राजस्थान की एक धर्म नगरी है उसका इतिहास बहुत ही पुराना है स्थान का नहीं हमारे इतिहास में और धर्मिक इतिहास में मेरते का नाम दर्ज है और जब श्री जी वहाँ पहुंचे हैं तो मेरता में लाभानन्द नाम का एक तांतरिक व्यक्ति रहता था नाम तो उसका लिखा है लाभानन्द यती यती का अर्थ होता है सन्यासी पर सन्यासी तांत्रिक नहीं होता है तंत्र मंत्र इत्यादी तामसिक तप में आते हैं और सन्यासी सतोगुणी साधना करते हैं ध्यान भक्ती करते हैं तीन प्रकार की साधना है तीन प्रकार की तपश्चरिया है अपनी आत्मा के लिए जो किया जाता है वो उत्तम है भौतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए जो किया जाता है वो मध्यम है और दुसरों का नुक्सान पहुँचाने के लिए जो किया जाता है वो निक्रिष्ट है और लाभानन अपने तंत्र मंत्र के प्रयोग से लोगों को डरा धमखा करके रखता था कहने को तो यती हे पर सन्यासी के कोई लक्षण नहीं थे सन्यासी कौन होता है जिसने बहुत अच्छे से समझ करके त्याग दिया हो उसे सन्यासी कहते है जिसे विशे वासनाओं से कोई लिना देना नहो विशे वासनाओं से जिसे वैराग्य हो चुका हो उसे सन्यासी कहा जाता है और इसके विपरित तांत्रिक अपने तंत्र मंत्र का जो प्रयोग करता है तो उसके पीछे कारण क्या होता है इससे मुझे धन मिले इससे मेरी प्रतिष्ठा हो मेरी जमतकार से लोग मेरे से डरें और मेरा सम्मान करें इस प्रकार की लोकेशना, वितेशना की भावना होती है तो लाभाना दियती की जब बात सुनी मेरता में जब स्री जी पहुँचे देखते हैं की इस तांत्रिक के कारण लोग नहीं आ रहे हैं चर्चा सुनने विशेवस्तु का पता चल गया की अच्छा इस से डर करके लोग आते नहीं स्री जी उसके पास ही पहुँचे और दस दिनों तक बाते हुई अब वो तांत्रिक जिसे धर्म का कोई गहन ज्यान नहीं और वैसे भी एक समय था महाभारत से पहले जब गुरुकुलिय परंपरा प्रचलित थी वहाँ व्याकरण सहिद सांगोपांग वेद का अध्येन करना पड़ता था और धिरे-धिरे मध्यकाल में वेद के अध्येन का तो लोप हो ही गया धिरे-धिरे करके पहले वेदस त्रई का अध्येन होता था तीन वेदों का अध्येन करना अनिवारिय माना जाता था वेदस त्रही का इस्थान बाद में ले लिया प्रस्थान त्रही ने प्रस्थान त्रही में आते हैं उपनिशत, गीता और वेदान्त दर्शन तो वेद त्रही का इस्थान ले लिया प्रस्थान त्रही ने और धीरे धीरे मुगलकाल में जब गुरुकुली परंपरा परप्रतिबंद लग गया तो अब प्रस्थान त्रही की शिक्षा भी लोब होती गई गुरुकुल तो लोब हो ही गए थे गुरुकुल में जाकर लिये जाने वाले शिक्षा का अस्थान किसने लिया कि कहीं कहीं कोई पढ़ाने वाला है, गुरु है, विद्यार्थी उनके घर पर जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, फिर वापस अपने घर आ जाते हैं, इस परंपरा से पढ़ाई नहीं हो पाती है, अध्ये नहीं हो पाता है, पहले तो ब्रह्मचर यास्टम भर विद्यार्थी क तो गुरुकुल में रहना होता था और उतने वर्षों में नियमित रूप से अध्यान करने के कारण और उसी प्रकार के वातावरण में रहने के कारण विद्यार्थियों का सर्वांगेड विकास होता था अब जब घर पर जाएंगे थोड़ी दिर गुरुजी के पास जितना सीख सकते हैं सीखेंगे इसमें क्या होगा सभी ग्रंथों का अध्यन तो हो पाना संभवी नहीं था और इस तरह से एक दो पीड़ी के बाद तो गुरु भी मिलने बंद हो गए क्योंकि ऐसे गुरु भी नहीं थे जिनोंने सांगोपांग वेद का अध्यन किया होग तो धीरे धीरे अब प्रस्थान त्रही के स्थान पर अगर कोई वेक्ति केवल गीता पढ़ लेता था तो वो भी स्वयम को बहुत बड़ा विद्वान समझता था आप सोचिए कि हरिद्वार का प्रसंग जो शिगर ही आने वाला है मेरे ख्याल से कल या परशन तक आ जाएगा तो हरिद्वार के प्रसंग में हमने देखा कि जो दर्शन के आचारिय स्री जी के सामने सास्त्रार्थ के लिए आते हैं वे सब भी एक-एक दर्शन पढ़े हुए थे और वो आचारिय कहलाते थे स्री जी के साथ सास्त्रार्थ कर रहे है जबकि दर्शन एक-एक ही पढ़ा इसी तरह से आपको पता है जो विद्वत दमन थे भटाचारिय जिनोंने विद्वत दमनी और निगमार्थ दिपिका लिखी है आप उनके ग्रंथों को पढ़ेंगे विद्वत दमनी और निगमार्थ दिपिका तो आपको पता चलेगा कि यह व्याकरण का उमुदी इन्होंने दर्शन भी अठ्छे से पढ़ रखा है विशेशुप से न्याय दर्शन वैश्य dual दर्शन बहुत अच्छेसे पढ़ रखा है कुछ उपनिशतों का भी ज्यान है और पुराणों का भी ज्यान है पर इतने बड़े विद्वत दमन जो कहलाते थे स्वययम को कि यहां तक की वो स्वयम को अवतार घूशित करने वाले थे अपने समय में इतने बड़े विद्वान माने जाते थे लेकिन उनके ग्रंथों में एक भी वेद मंत्र नहीं है विद्वत्दमनी और निग्मार्थ दिपिकामे कहीं पर भी वेद मंत्र का उधरण नहीं है उन्होंने जितने उधरण दिये वो वेद के इतर दर्शन और पुराणों के दिये हैं व्याकरण के दिये हैं विष्णु पुराण आदि का दिया है तो सोचेW कि विद्वत दमनी जैसे भटाचारे जैसे जो विद्वान है वो भी वेद नहीं पड़े थे इसी तरह जो अपने समई में ये कहते थे कि जिसको मैंने हां कहा उसे ना कहने वाला कोई नहीं कैनने वाला कोई नहीं मुझास्तक सास्त्राफ में कोई नहीं हरा पाया वे बड़े विद्वान तथा कथित भी भागवत पड़े थे गोविन जी व्यास भागवत पड़े थे भीम भाई उस समय के प्रकांड विद्वान माने जाते थे किमल वेदांत दर्शन पढ़ा था उन्होंने तो इस तरह मध्यकाल में गुरुगुलिय शिक्षा परंपरा का लोब होने से उस प्रकार के विद्वानों का मिल पाना संभव नहीं था तो धिरे धिरे साधना भी उसी प्रकार की होती गई वेदों का लोब हुआ दर्शन उपनिश्यद इत्यादी का लोब हुआ फिर पुराणों का भी लोब हुआ ये तंत्र साधना इत्यादी तो पुराणों में भी नहीं है हाँ पुराणों में जो राक्षयस इत्यादी थे वो तंत्र की साधना करते थे तंत्र की साधना करने वाले में किसका नाम आता है रावण था इस तरह की तपस्या करता था हिरण ने कस्येफू उस प्रकार की तब करता था वरना आपने किसी भी महापुरुष को देखा वो जो तंत्र मंत्र की साधना करते हो कोई रिशी का नाम सुना है आपने जो तांत्रिक थे ऐसा कोई नहीं थे पर लाभा न देख ऐसा यती है अब ज्यान तो है नहीं तो दस दिन तक बेचारे क्या करते हैं एक विशय में बात सुरू होती है थोड़ी देर बात करते हैं लेकिन वो भी बंधन में पढ़ जाते है क्योंकि स्रीजी के प्रश्णों का उतर उनके पास नहीं होता है फिर दूसरे दिन किसी दूसरे विशय पर बात होती है ऐसे करते करते दस दिन तक बात होती है जगह जगह पर वो बंधन में पढ़ जाते हैं चुप हो जाते हैं उनके पास स्रीजी के प्रश्णों का कोई उत्तर ही नहीं तो क्या सोचा कि अब तो मेरी महिमा चली गई लोग इतने सारे हैं इतने लोगों के बीच में मैं निरुत्तर हो गया तो अब मेरी तो इजद ही चली गई मैं क्या करूंगा कि मैं इनको ग्यान में तो नहीं हरा पाया अब तंत्र के द्वारा मंत्र के द्वार द्वारा मैंने जो सिध्धी प्राप की है भूत प्रितों को अपने वश्मे कर रखा है तो मैं उनके द्वारा इनको बड़े बड़े पत्थरों से चट्टानों से दबा करके मरवा दूंगा भूतों के द्वारा और क्या कहते हैं मारो दाब के पहाड में इनको डारों लेकिन क्या होता है घर परवत उठो नहीं तब हार के बैठा ठोर जहां पंच वासना सब देव खड़े तहां मंत्र चले क्यों और जिस अक्षिरातित की सेवा में पंच वासना सहित समस्त देविदे होता है सोचिए कि वो अक्षिरातित जिसके सत अंग के इच्छा मात्र से पल बर में ऐसे करोडो ब्रहम्हांड बनते हैं ये ब्रहम्हांड कितना बड़ा है इतने विशाल ब्रहम्हांड में जहां पर आप यदि प्रकाश की गती से यात्रा करेंगे तब भी एक छोर से दूसरे छोर पर पहुँचने में एक अरब प्रकाश वर्ष लगते हैं तो जिस परब्रहम की सत अंकी इच्छा मात्र से इतने बड़े ब्रहम्हांड का नेर्माण होता है उस परब्रहम की लीला जिस तन में हो रही है उसे इस संचार का एक साधारन सा तांत्रिक दबाने की कोशिश कर रहा है मारने की कोशिश कर रहा है उसे बिचारे को पता ही नहीं कि मैं किस के सामने अपने मंत्र का प्रदर्शन कर रहा हूं आज सुन्दर साथ भी डरते हैं और डर करके कभी किसी देवता के पाह जाते हैं कोई परेशानी होती है तो कहते हैं कि हम इनके पाह जाएंगे तो विश्वास का क्या हुबराजी के प्रति तंत्र मंत्र क्या है मंत्र में कोई इस प्रकार की शक्ति नहीं होती है शक्ति होती है आपके मन में और मंत्र क्या करते हैं उस शक्ति को चैनलाइज करते हैं क्योंकि कोई आधार मिलता है मन को एकागर कैसे किया जाए तो मंत्र को बार बार दोराया जाता है एक निश्चित नियम की आधार पर जो आपका द्रिड संकल्प होता है आपका वो द्रिड संकल्प ही काम करता है और वो भी सकरात्मक हो तो काम करेगा हाँ, नकारात्मक दिर्षंकल भी काम करता है, क्योंकि मन में शक्ति तो है, मन दोधारी तलवार है, इस तलवार से आप दुसमन के गर्दन भी काट सकते हैं, खुद की गर्दन भी काट सकते हैं, क्योंकि दोधार है, नकारात्मक चिंतन करेंगे, तो आप दुसरे का भी लु ल्गे कार होते हैं देखिए आपके पास तो राज्जी ने तार्तम जियां दिया है जिसके पास तार्तम जियां उसको किसी भी तंत्र मंत्र से डरने की कोई आउशुक्ता है ही नहीं लेकिन क्या चाइ своhe whose विश्वास यह दिद्रिड विश्वास नहीं है फिर तो आपको कैसा भी मंत्र दिया जाए उस मंत्र का कोई लाब ही नहीं होगा किसी भी मंत्र का फल कैसे घटित होता है जैसे मान लीजिये कि आपको किसी बड़े व्यक्तिने जिस पर आपका विश्वास है थोड़ा सा भी उसने आपको कोई भी मंत्र दे दिया कुछ भी लिखा हो उसमें उटपटांग भी कुछ भी लिखा हो हो और अगर आपको कह दिया जाए कि 40 दिनों तक प्रति दिन 108 बार इसका जब करना है तो आपको मंत्र की सिद्धी प्राप्थ होगी और यदि आपने वस्तों में ऐसा किया आपको सिद्धी प्राप्थ हो जाएगे लेकिन वो मंत्र होगा ही नहीं क्योंकि सिद्धी उन शब्दों के कारण नहीं है, सिद्धी है आपके मनोबल के कारण, सोचे कि अगर आपको चित्वनी में, चित्वनी करते समय, पांच बार भी तार्तम का जाप करना है, आप निरंतर नहीं कर सकते, इस बात कि तुम्हें गारंटी दे सकता हूँ, लगातार आप बिना किसी दूसरे विचार के पांच बार तार्तम का जाप नहीं कर सकते, आपके मन में पांच बार तार्तम दोहराते हुए, कम से कम 500 प्रकार के विचार आएंगे, तो सोचे कि 108 बार करने में, तो इसी तरह मन को एकागर करने में, जो समय लगता है, 40 दिन का जो समय लगता है, उससे आपका मन एकागर हो गया, अब आपके मन में वो बल आया की देखों में कर सकता हूँ, और उस आत्म बल के कारण ही, आपके द्वारा कही हुई बातें पूरी हो जाती है, पर क्या लाव है इसका, आपको पता है, योग दर्शन में चमतकारों का वर का वर्णन है, लेकिन अंत में यही कहा गया है, शमतकारों का वर्णन करने के बाद की साधना के मार्ग पर चल रहे साधक को, समाधी की इच्छा करने वाले योगी को ऐसे शमतकारों से दूर रहना चाहिए, ब्रभम्हमानी क्या कहती है? साधो कहर कही करामात ए दुनिया तित राचे दुनिया को तो चमतकार अच्छी लगती है पर जो सचे साधो है उनके लिए चमतकार कहर के समान है दुखद है दुखद इसलिए क्योंकि यदि कोई भी वेक्ती चमतकार करने लगता है तो वो भक्ती नहीं कर सकता है जो भक्त होगा वो चमतकार नहीं करेगा और जो चमतकार करेगा वो भक्त नहीं हो सकता है क्यूं नहीं हो सकता है? मैं आपको बताओं जैसे मान लिजे कि बागेश्वर बाबा है थोड़ी देर के लिए मान लोग कि वो चमतकार दिखाते हैं अब कई लोग इस विशे में बहुत तरह के विवाद करते हैं कि उपताने वो हाथ के सफाई करते हैं या फिर लोग अपने ही लोग बैठा रखे हैं सच में चमतकार करते हैं कि नहीं करते हैं क्योंकि लाखों लोगों की भीड, बाबा जी से आशिरवाद लेने के लिए, लाइन में लगे होते हैं, तो इनको मैनेज करें कि अब अपनी भक्ति करें, जबकि जो सचे साधु होते हैं, वो भक्ति में, प्रेम में, लीन होना चाहते हैं। इसलिए कोई भी रिशी मुनी अपने तपोबल की सिद्धी का प्रदर्शन नहीं करता है। जो साधारण लोग होते हैं, वो अपनी सिद्धी का प्रदर्शन करते हैं, और अपना उत्थान रोग लेते हैं। जिस दिन आपने अपनी मर्जी से सिद्धी प्रदर्शन करना प्रारम किया, उस दिन से आपका आध्यात्मिक पतन होना शुरू हो जाता है। या दिखाना भी नहीं चाते हैं, पर उनके द्वारा चमतकार हो जाते हैं। अपने आप ही हो जाते हैं। आज़ी पर विश्वास दिलाने के लिए उस तन को माध्यम बना करके चमतकार की लीला हुई है। पर वो चाह करके नहीं करते हैं। एक बार उन्होंने अपनी मर्जी से कर दी थी। किसे मृतक विक्ति को बोल दिया था कि जीवी तो हो जाएगा। तो सद्गुरु महराज ने उनको जिस तरह से फटकार करके रास्ता दिखाया है। यह आप सब जान सकते हैं। और यदि नहीं जानते हैं। तो एक बार प्रेम का चांद आप पढ़ करके देखिए। के पास जो मंतर है वो कुछ भी नहीं नहीं है। आपके पास तो कितना बड़ा मंतर है। उन्हें भिछु का जहर उतारने का मंतर दिया जाता है तो वो मना कर देता है। कहता है कि ने मुझे नहीं चाहिए। और आपके पास कैसा मंत्र दिया है राजी ने? वैसे केवल यह मंत्र नहीं है, पर यदि मंत्र की रूप में मानते हैं, तब भी तार्तम है. और तार्तम कैसा है? एही रस तार्तम का चड़िया जहर उतारे, निर्विख काया करे, जीव जागे करारे. यह तो माया का जहर उतारने वाला, एक बार, किसी गाओं में एक सन्यासी आये, वो धर्म के विशे में बता रहे थे, भक्ति के विशे में बता रहे थे, वहाँ एक युवा भी आया हुआ था, सन्यासी सब को ध्यान का मार्क बता रहे थे, तो उस युवा ने कहा कि मैं भी ध ध्यान सीखना चाहता हूं मैं आपको गुरु बनाना चाहता हूं ध्यान सीखने के लिए उन्होंने का ठीक है तो वो ध्यान सीखने लगा लेकिन उन सन्यासी के आने से पहले वो वेक्ति किसी तांत्रिक के वहां जाता था उस तांत्रिक की सेवा करता था जब उस तांत्रिक क पता चला कि फलाना लड़का मेरे पास आना छोड़कर कि अब किसी और साधू के पास जा रहा है अब ये तो ताम सी प्रजा तो उसको क्रोध आया और उसने किसी से संदेश भिजवा करके बुलाया वो युवा चला गया उस तांत्रिक के पास जब गया तो तांत्रिक ने पूछा कि मैंने मुझे पता चला है कि तुम किसी और सन्यासी के पास जा रहे हो तो उसने कहा कि मैं ध्यान सीखना चाहता हूँ इसलिए उनके पास जाता हूँ उसने कहा कि अगर तुने मुझे छोड़कर किसी और को गुरू बनाया तो परिणाम बुरा होगा लड़के ने कहा कि मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है आपको जो करना है कर दिजिए पर मुझे ध्यान सीखना है और वो लड़का अपने जो नई गुरू थे सन्यासी गुरू उनके पास चला गया और जाकर के कहता है कि गुरू देव मुझे फलाने तांत्रिक ने धमकी दी है मारने की धमकी दी है और उसने कहा है कि मैं तुम पर मारन क्रिया का प्रयोग करूँगा ये तांत्रिकों के बीच में ये क्रिया होती है जिसके विशे में वो कहते हैं कि उस क्रिया का प्रयोग करके वो किसी को मार भी सकते हैं अब इसमें सत्यता कितनी है प्राक्टिकली तो मेरे सामने अब तक कोई बात नहीं आई पर मैंने कई लोगों से कई तांत्रिकों से भी सुना है कि ऐसा हो सकता है और बड़े महाराज्य की जीवनी में प्रेम के चान्द में भी ऐसा प्रसंग्ए गाता है तो उन सन्यासी ने कहा कि अच्छा डरने की जरूरत नहीं है तुम परमात्मा का ध्यान करो ना तुम्हें किस से डरना है तो कहते हैं कि अभी तो मुझे परमात्मा का ध्यान करना आया ही नहीं है मैंने सीखा ही नहीं तो कहते हैं अच्छा ठीक है तुम मुझे तो पहचानते हो तो तुम मेरा ध्यान करो जब वो मारन क्रिया का प्रयोग करेगा तुम्हें अंदर से थोड़ी सी भी घबराहट सी महसुस होगी तो तुम मेरा ध्यान करना अब वो जो सन्यासी थे वो तो पहुँचे हुए संत थे अच्छे तो उस तांत्रिक ने मारन करिया प्रारम की इस लड़के को थोड़ी बेचे ने शुरू हुई उसने अपने गुरू का ध्यान करना शुरू किया अब गुरू देव को पता चला कि मेरा जो सिस्य है वो संकट में है उन्होंने आख बंद करके परमात्मा का ध्यान करना प्रारम किया तो क्या हुआ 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 इससी का संबन्द गुरू से जुड़ा हुआ है गुरू का संबन्द ब्रमाक्ना से जुड़ा हुआ है जैसे waving नि Player ऑङ कि हमारी ग्गिणबिट के बाहर seperti फार्ञ लगा है एक είναι На gonna त्रांस्फ़र्मर का जो connection है वो power house के साथ है बिजली जलेगी है की नहीं अगर light हो तो ऐसे तो नहीं तो इस तरह से जो connection हुआ एक से लेकर दूसरे में तो तांत्रिक ने जो तंत्र मंत्र का प्रयोग किया वो सब विफल हो गए और ऐसा कहा जाता है मैंने कई लोगों से सुना है कि मैंने किसी तांत्रिक के मुख से भी सुना है कि यदि कोई वेक्ती मारण क्रिया का प्रयोग करता है और प्रयोग करता के उपर नहीं लगता है मतलब जिसके उपर प्रयोग किया जा रहा है वो अगर उच्च कोटी का है या उसका आत्मबल बहुत ज़्यादा मजबूत है या कोई उसकी रक्षा कर रहा है तो मारन क्रिया का नुकसान करने वाले की उपर ही होता है तो उसका नुकसान हुआ उस तांत्रिक के उपर और वो तांत्रिक मर गया इस प्रकार एक गुरु ने अपने सिश्य की रक्षा की सोचिए आपकी रक्षा के लिए कौन है साक्षा तक्षरातित जो कहते हैं कि अस्राफिल जबराईल भेज दिये आमर निगाह बानी कीजियो मेरे खासे बंदों पर तो आपका कोई क्या विगाड सकता है तो आप क्यों डरते हैं और डर करके किसी तांत्री के पास किसी ओज़ा विजवा के पास क्यों जाते हैं कि यहां जाएंगे और यह हमारा भला करेगा आप किसी जोतिस के पाह जाते हैं बोलते हैं कि ग्रह सांती करवानी है जब अशुब हरण मंगल करण कह दिया तो अशुब का हरण हो जाएगा लेकिन आपकी दिल में विश्वास तो हो सोचिए एक तुछ से तांत्रिक को अपने मंत्र पर विश्वास है आपको धनी पर विश्वास नहीं है तो इसलिए सुन्दर साथ को डरने की आवस्षिकता नहीं है बस अपना आत्मबल मजबूत रखना है उस तांत्रिक ने भी प्रयास किया पर कुछ नहीं हुआ कहते हैं घर परवत उठो नहीं तब हार के बैठा ठोर पंच वासना सब देव जहां खड़े तहां मंतर चले कि ओंवर वहाँ किसी और का मंतर नहीं चल पाए अब जब ग्यान से भी परास्थ हो गया और तंत्र भी नहीं चला तो क्या किया अब कहते हैं खोज-खोज खाली भया ग्रह के बैठा मू अब वो मोन ग्रहन करके बैठ गया क्योंकि अगर मौन धारन करके बैठ जाए तो कोई प्रस्न ही नहीं पुछेगा उत्तर ही नहीं देना पड़ेगा मौन में बड़ी सकती है हर द्रिष्टी से एक जो विद्वान होता है वो भी यथा संभव मौन रहता है और चाण के नहीं तो कहा जो मूर्ख होते है उनको भी मौन रहना चाहिए मुर्खाणाम बलम मौनम कहा है क्यों क्योंकि मूर्ख वेकती जैसे ही मूह खोलेगा तो अपनी मूर्खता का परिच्य देगा एक नहीं चाण के कहते हैं यथा यथा मुझचति वाक्यवाणम तथा विजानाति कुलह प्रमाणम जैसे जैसे मनुश्य अपने शब्दों से अपने मुख से शब्द रुपी बाण छोड़ता है तो उसके कुल का परिणाम मिल जाता है, प्रमाण मिल जाता है प्रमाण कैसे मिलता है? ये पता चलता है कि उसका लालन पालन कैसे हुआ है उसकी परवरिश कैसे हुई है? इसलिए जहां तक संभव हो सके यदि आपके पास कम ज्यान है तो मौन रहना चाहिए और यदि अधिक ज्यान है तो भी मौन रहना चाहिए बिना मागे किसी को सलाह नहीं देनी चाहिए बिना पुछे किसी को कुछ बताना नहीं चाहिए जहां आप ज्यादा दिखाने की कोशिस करते हैं ज्यादा बनने की कोशिस करते हैं वहां आप कम हो जाते हैं तो मौन रिशियों के लिए भी उत्तम है है इसलिए रिशी तपश्या करते हुए मौन धारण किया करते थे मौन विद्वानों के लिए भी उत्तम है क्योंकि मौन हो करके वो अधिक से अधिक गहनतम चिंतन कर सकता है और मौन मुर्खों के लिए भी अच्छा है सब के लिए मौन अच्छा है चाहे वो पुरुष हो च मौन में बड़ा बल है अब यहां उसी मौन का प्रयोग करके वो चुप हो करके बैठ गया लेकिन पूरे शहर को पता चल गया कि कोई संत महात्मा हैं जिन्हों ने लाभानन दियति को मौन धारण करा दिया है अब लाभानन दियति का जो डर था पूरे मेर्दा शहर में वो डर समाप हो जाता है और जैसे ही डर समाप होता है लोग इस तरह से आते हैं जैसे रानी मधुमक्खी के पास कितनी मधुमक्खियां होती है इसी तरह पूरे शहर के लोग मधुमक्खी के छत्ते की तरह आकर कई कठा होते हैं कहते हैं सोर पड़िया शहर में आवत सब खलक घेर रहे मधमाखेजियों कोई आए बीच हग अब इस प्रकार लोग आने लगते हैं और उन्ही आए हुए लोगों में जो तारतम में जियान ग्रहन करते हैं जो सुन्दर साथ में शामिल होते हैं उनका नाम बता रहे हैं चांपसी है रगुनाथ है ये परिवार के साथ में स्रीजी के साथ आगे चलते हैं मेरता से जब श्रीजी जाते हैं और एक परिवार था अग्रवालों का जो व्यापारी था जिन में राजाराम, जाजन भाई और मकरन ये तीन प्रमुख थे इसी प्रकार और कई सुन्दर साथ हैं जो चर्चा सुनने के लिए आते हैं श्रीजी के चर्चा सुन करके प्रफुल चित होकर के प्रशन चित होकर के लोड़ते हैं और जब जब आते हैं श्रीजी के चरणों में आकर के अपनी आत्मा को जागरित करते हैं उन्ही परिवार में राजाराम जाजनबाई और मकरन जी का जो परिवार है उसी परिवार में एक लड़की है उनका नाम है ललिता ललिता जो की शारीरिक द्रिष्टी से कुरूप लगती है थोड़ी काली भी है और थोड़ी कुबडी है जुग करके चलती है और जब कोई श्त्री बाहियरूप से देखने पर अयदी कुरूप होती है उन्हें बहुत चिंता होती है आज भी जब की समाज काफी आगे बढ़ चुका है फिर भी इस्त्री अपने सुन्दर्ता को लेकर के चिंतित होती है पुरुष अपनी कमाई को लेकर के चिंतित होता है दोनों चिंतित होते है अब चुकि ललिता सारेरिक रूप से कुरूप है और इस्त्री को कुरूपता की चिंता क्यों होती है क्योंकि पुरुष सौंदर्य देखता है यदि कोई आत्मिक स्वरूप को देखे जो की संभाव नहीं है यदि कोई आत्मिक स्वरूप को देख करके प्रेम करें तो बाहर के रूप का कोई आकर्शन आवश्यक नहीं रह जाता है पर साधारन नियम जो संचार में है वो यह है कि पुरुष सुंदर्य इस्त्री को ही देखता है और चूंकि संचार में विकल्प बहुत दिखते हैं तो यदि एक पसंद नहीं आए वो दूसरी को देखने लगता है ललीता उनके विशे में पुरे परिवार की लोग चिंतित होते हैं कि ये काली है कुबड़ी है इससे शादी कौन करेगा कौन विवा करेगा और हमेशा उनको ये चिंता सताती रहती है एक दिन श्री जी उनपर ऐसी कृपा कर देते हैं कि ललीता के उपर कुछ पानी के छीटे मार देते हैं और जैसे ही पानी के छिटे मार देते हैं एक ऐसा चमतकार होता है कि ललिता कारी और कुबड़ी से सरवांग सुन्दरी बन जाती है अब जैसे ही ये आड़ी का लिला देखी उन्हें इस बात की पहचान होती है कि यह तो वही शक्ती है जिन्होंने ब्रज मंडल में लिला की थी स्रीजी के स्वरुप की पूर्ण पहचान होती है और अब ललीता उन्हें माया की इप्छा नहीं है कि अब मैं सुन्दर हो गई तो मैं सुन्दर पुरुष्य विवाह करूंगी नहीं उनके मन में है कि मेरी आत्मा के जो प्रियतम अक्षरातीत हैं जिनकी कृपा से मेरा ये तन सुन्दर हुआ है और तन ही सुन्दर नहीं हुआ है उनका मन तो उनका पहले से सुन्दर था ही पर अब स्रीजी की पहचान करने से राजी की प्रतिहर्दे में प्रेम होने से उनका मन और भी अधिक सुन्दर हो गया है और उनकी सुन्दरता का जो वर्णन है ललीता सखे की आंतरिक सुन्दरता का वर्णन उस प्रकरण से मिलता है जिसका गायन आप सुनते ही रहते हैं हर काड्यक्रम में कोई न कोई सुन्दर साथ इस वाणी का गायन करता है और जिसमें ललीता सखे कहती है वारी रेवारी मेरे प्यारे वारी रेवारी तूक टूक कर डारों यातन उपर कुझ विहारी इस प्रक्रण के एक-एक शब्द में इस चोपाई के एक-एक शब्द में ललीता सकी का प्रेम जह लगता है क्योंकि राज्जी को परमात्मा कहना सरल है अक्षरातित कहना भी सरल है कोई प्राणनाथ शब्द का प्रयोग कर दे तो भी सरल है क्योंकि प्राणनाथ कहते हुए हम वो बात प्राण पण से नहीं कह रहे होते हैं हम केवल मुख से उन्हें प्राणनाथ कह रहे होते हैं जब जयकारा लगाते हैं तो कहते हैं प्राणनाथ प्यारे की जए पर वो प्यारे कहते हुए भी हमारे अंदर प्यार होता ही नहीं है केवल कंठ से हम उन्हें प्यारे कहते हैं पर ललिता सकी कहते हैं वारी रे वारी मेरे प्यारे दोनों शब्द बहुत ही प्रिय है पहला मेरा मेरा कहना अधिकार है आप हर किसी को मेरा कह सकते हैं? नहीं कह सकते हैं किसे कहेंगी? जिस पर आप अपना अधिकार समझेंगे और वो अधिकार भी प्रेम वाला अधिकार होगा कोई संसारिक भौतिक संपति वाला अधिकार नहीं होगा कि इसको मैं मेरा कह दूंगा तो इसके संपति पर भी मेरा कबजा हो जागा ऐसा नहीं होगा तो प्रेम पूर्ण अधिकार होगा तब कोई कह पाएगा मेरे लेकिन वो अधिकार कब मिलेगा जब हम उस मेरे से प्यार करेंगे जो जिसको हम मेरा कह रहे है न वो जब हमारे लिए प्यारा होगा तो दोनों शब्द एक दुसरे के पूरक होंगे जो मेरा है वो प्यारा है और जो प्यारा है वो मेरा है जो अधिकार ही हमारा उसाथ में कर्तव्य है कर्तव्य का पालन करते ही अधिकार साथ साथ में मिल जाता है तो ललीता सकी ने दोनों किया पहले तो प्रियतम अक्षरातित ने उनके प्रती प्रेम दिखाया और ललीता सकी क्या कहती है कि इन जहर जिमी से कोई न निकस्या अमल चड़ियो अति भारी ये जो जमीन है ये जो माया का संसार है ये कैसा है नशा और जहर ये किने जहर जिमी से कोई न निकस्या अमल चड़ियो अति भारी दो बाते हैं इस संचार में नशा भी है और gensहर भी है। दोनों का अशर क्या होगा दोनों कैसे कॉंबिस्यशन होगे। नशा भी अगर किसी को चड़ता है तो उसका स्वयमपर नियंत्रण नहीं होता है। लेकिन अगर कोई नसा जहर वाला हो तो तब तो नियंत्रण होने का कोई सवाल ही नहीं जहर से वो मर रहा होगा और नसे के कारण वो बचने की कोशिश भी नहीं कर पाएगा है की नहीं समझे मेरी बात को जहर की वज़े से वो मर रहा होगा और नशा ऐसा होगा कि वो बजने की कोशिश भी नहीं कर पाएगा इसलिए ये जुसंशार ये ऐसा ही है विशय वासनाओं का नशा है जो की जन्म और बृत्यू के बंधन में ले करके जाने वाली है और नशा ऐसा है कि इस नशे से छूटने के लिए कोई प्रयासी नहीं कर पाता है क्योंकि प्रयास तो तब कर पाए जब होश में हो क्योंकि ये तो नशे में है इसलिए क्या कहते हैं अमल चड़ियो अतिभारी और इस जहरिली जमिन से कौन निकाल रहा है वो जो कायम सुख देने वाले हैं कोट बेर ललिता कुरुबानी मेरे धनी जी कायम सुख कारी कायम कहते हैं अखंड अखंड का सुख देने वाले जो मेरे धाम धनी है वो उन पर में ललिता करोडो बार कुरुबान जाती हूं जिनोंने मेरे केवल शरीर को ही सुन्दर नहीं बनाया शरीर को सुन्दर तो उनकी आत्म की सुन्दरता को देख करके हुआ नो उन पर क्रिपा क्योंकि? क्योंकि ये परमधाम की ब्रह्मात्मा है और इस कारण से दुखी है उस दुख का निवारन किया और उसके बाद ललीता सक्षी ने माया की तरफ नहीं देखा वो ये भी सोच सकती थी साधारन इस्त्रियों की तरह कि अब मैं सुन्दर हो गई हूँ अब मैं विवाह करके ग्रिहस्ती बसा सकती हूं नहीं उन्होंने सोचा कि जिनकी कृपा से मेरा तन मन सुन्दर हुआ है उन्हीं के चरणों में रहना है उन्हीं की सेवा करनी है और उनके सुन्दर साथ की सेवा करनी है तो मेरता सहर से वो स्रीजी के साथ साथ हो चलती है और पन्ना जी में गायन की सेवा करके सुन्दर साथ को राजी को रिजाती है रास्ते में क्या-क्या तकलीफ नहीं आई होगी सोचिए कि उनके घरवाले कितने अमीर हैं कितने अमेर हैं मैं अभी आपको बताता हूँ आगे समझ में आएगा अगली ही चोपाई है कि खर्ची पाते इनकी पहुंचत लड़ाई मिने पतली कमरी ओढ़न की आवत थी उत्से ये प्रसंग है लगबग लगबग संबद 1733 के आसपास का और यहां से लेकर के पन्नाजी में पहुंचने के बाद अगले तीन वर्ष तक अथाद 40 में पन्नाजी पहुंचते हैं 43 तक समझ लेजिए 42-43 तक तो लगबग 9 या 10 वर्षों तक इन ही का परिवार ललिता सकी का परिवार राजा राम जाजन भाई मकरन यह जो परिवार हैं यह सेवा करते हैं सब सुन्दर साथ की सुन्दर साथ कितने हैं 500 सुरत से निकले हैं मेरता से भी साथ में चलते हैं पन्नाजी पहुंचते पहुंचते तो सजार की जमाद होती है तो सोचे इतने सुन्दरसाथ की सेवा करना और कैसी सेवा खर्ची पाती इनकी पहुंचत लड़ाई विने पतली कमरी ओढ़न को आवत थी उतसे सब सुन्दरसाथ के लिए ओढ़ने के लिए जो पतले जहां तक संभव हो पाया उन्होंने किवल कंबल की सेवा ने की हर प्रकार की आर्थिक सेवा पहुंचते थी जहां जहां भी चिठी इत्यादी पहुंचना होता था उस समें कागज इत्यादी सुलब नहीं होते थे तो कागज की लेखनी की स्याही की यह सारी व्योस था इनके राजा राम जाजन बाई इन सब ने पत्र लिखा, पत्र लिखा छत्र साल जी को, कि यदि आपकी अनुमती हो तो आजाएं, और वहाँ पर स्री जी ने उस भाव को एक प्रकरण में अवतरित किया है, उस प्रकरण में उध्रित किया है, कि मुमिन लिखे मुमिन को, कहो तो आ आने के लिए पूछ रहा है कि अगर आपकी अनुमती हो तो आजाओं और वास्तों में कहते हैं मोमिन रखें मोमिन को जो तन मन अपना माल सो अरवा नहीं अरसकी नातिन सिर नूर जमाल जो सुंदर साथ एक दूसरे से भेद भाव रखता है कि ये जो है ये मेरा सामान है वो धन मेरा है वो उनका है तो वो परमधाम की ब्रह्मिस्रिष्टी ही नहीं है सोचिए कि इस संसार के लोग ये कहते हैं कि मा गृदह कस्य स्विध्धनम लालच मत कर ये धन किसका है अर्थात ये धन किसी का नहीं है सब का अधिकारुस पर समझा जाता है तो परमधाम की ब्र और फिर अपना सब कुछ छोड़कर कि ये भी पन्ना जी पहुंच जाते हैं बाद में लेकिन पहले तो उन्होंने सेवा कि कमाया खुब एक आदर्श ग्रिहस्ती व्यक्ति कैसा होना चाहिए आप इस से जान सकते हैं आज से लगबग आठ नो दिन पहले मुझसे किसी ग्रिहस्त व्यक्ति को कैसा होना चाहिए अर्थात एक अच्छा ग्रिहस्ती कैसा होना चाहिए ऐसा प्रश्न मेरे पास आया था तो उन्हें उसको तो क्योंकि वर्तमान का उदाहरण चाहिए था पर बितक से अगर किसी को दृष्टान लेना हो तो अनेक दृष्टान हैं जिन में से एक ये द्रिस्टान थे, राजा राम का जो परिवार है, क्योंकि कमा भी रहे हैं और लालच भी नहीं है, अपना भी चल रहा है, समाज का भी चल रहा है, राज्जी की सेवा भी चल रहे है, सब वो कर रहे हैं, उन्होंने जो धन कमाया, उस समय के हिसाब से पतिव्यक्ति हैं दुझ नोड़शों तक लगभग लगभं हजह से पांच हजार तक के सुंदर साथ की सेवा करें निर नहीं होता पर इतने सुंदर साथ की सेवा इन्होंने की तो उस समय के korona पती रहे हैं लेकिन उस अपने लिए नहीं कमा रहे थे वह जितना कमा रहे थे उसमें परिवार का गुजाराद चलने के अतिरिक्त जो भी धन था वह स्रीजी और सुन्दर साथ की सेवा में लगा रहे थे किसी कारण वस जो आठ वहने तक बिक्ष्या मागने का प्रसंग है वो तो सुन्दर साथ को थोड़ी सी लीला दिखाने थी उनकी आत्म जागरिती की भुमिका बनानी थी उन्हें जागनी रास के लिए पन्ना जी के लिए तयार करना था इसलिए ये सब कराया गया वरना सोच जी है कि लक्ष्मिदास जी जो सोना बना सकते थे श्री जी अपने क्रिपा से पन्ना जी की धरती से हिरा उगलवा सकते थे तो मंच्वर में बिक्ष्या मांगने की आउसिक्ता भी नहीं होती पर ये सब उनकी लीला थी वरना राजा राम धाजन भाई ने उन आठ मैनों के पूरी सेवा निभाई है इस प्रकार अब मेरता में बहुत बड़ा शोर मच गया कि इस तरह से लाभान दियती भी परास्त हो गया है और शहर के जो बड़े उद्योग पती व्यवसाई हैं वो भी स्रीजी के चरणों में विश्वास ले करके आए हैं तार्तम ज्यान ग्रह वह बहुत बड़े हैं इस प्रकार अब वहां जागनी की लिला होती है इसी क्रम में स्रीजी ने मेरता में ही रहते हुए क्योंकि अब उनके मन में क्या चल रहा है औरंग जेब तक संदेश पहुंचाना है औरंग जेब कि विसे में थोड़ा सा जान लेती है प्रसंग में आगे बढ़ने से पहले हैं साह जहां के चार पुत्र हैं वैसे तो मैं पहले भी संग्षेप में बता चुका हूं सुरू-सुरू के दिनों की चर्चा में चार भाई हैं दाराशिकोह औरंग जेब मुराद और शुजा जिन में से दाराशिकोह बड़ा था पर राज्य पान और उसके बाद फिर मुराद और शुजा को भी मरवाया अपने पिता को भी मरवाया और उसके बाद उसने हिंदूं पर इतने अत्याचार किये जितना की शायद ही किसी और ने किया हूँ बहुत सारे मंदिर उसने तोड़े तिर्थ स्थानों को खंडित किया ऐसा कहा जाता है बात सुनने में आती है कि कुछ लोग कहते हैं कि जब तक औरंग जेब हिंदूं का सवामन जनेऊ उतरवा नहीं लेता था तब तक वो भोजन नहीं करता था वैसे तो ये बात पूरी तरसे प्रामानिक नहीं क्योंकि सवामन जनेहूं अगर प्रती दिन उतारना हो तो कम से कम भी कई हजार लोगों का प्रती दिन जनेऊ उतरवाना पड़ेगा ये संभव नहीं पर फिर भी कुछ निश्चित संख्या में वो धर्म परिवर्तन करता ही था स्वयम को गाजी कह लाता था एक तरफ वो बहुत अधिक कठोर था हिंदों के प्रती और दूसरी तरफ अपने अपना जो विश्वास था उसकी लिए भी कठोर था कुछ लोग कहते हैं कि औरंगजेव अपने हाथ से कुरान लिखता था और उस कुरान को बेच करके और बेचना ऐसा नहीं कि राजा ने लिखा है तो निलामी करवाए जाए नहीं जो निश्चित कीमत थी उसी कीमत पर वो बेचता था अब कल ही में पढ़ रहा था औरंगजेव के इतिहास के विशे में उसने जो अंतिम पत्र लिखा था उस अंतिम पत्र में ऐसा वरणन आता है कि कुरान बेच बेच करके उसने लगबग उस समय के तीन सो कुछ किये थे तोपी वित्यादी सिल करके और उसने अपने पत्र में लिखा था अंतिम इच्छा लिखी थी कि मेरे लिए कफन की जो व्योस्था है वो मैंने जो तोपी सिल करके कमाई है उसी में से की जाए और मैंने जो कुरान लिख करके इतने रुपए इकठे किये हैं उन पै किरों में गरीबों में बाणद्य या फिर उन लोगों को दिया जाएँ उन लोगों के कफन में खर्ज किया जाए जिनको कफ़न नसीब नहीं होती अब किसी दिष्टी इसे देखने पर ऐसा फ्रतीत होता है कि यह बहुत ही क्रूर है। दूसरे दृष्टी से देखने पर ऐसा भी लगता है कि देखो कुछ-कुछ मामलों में तो सिद्धान्त वादी है पर सैधान्तिक होने में और क्रूर होने में दोनों में अंतर है अपने चीजों में वो सिद्धान पर हो सकता है कि कठोर है पर वास्तों में उसने जितना हिंदों पर अत्याचार किया सोचिया जजिया कर लगाया उसने त्योहारों पर कर लगाया चोटी धारण करने पर कर लगाया अगर हिंदुओं को जनेव पहनना हो तब भी कर देना पड़ता था और उसी समय से प्रचलन चल पड़ा कि उससे पहले इस्त्रियां भी जनेव धारण करते थी और अरणजिव के समय में जब जजिया कर लगने लगा भी हरिद्वार के प्रसंग में हम इस विशे में और विस्तार पुर्वक चर्चा करेंगे तो जजिया कर की वज़से उसके मन में ये था कि जो हिंदु है उन पर इतना कर लगा दिया जाए अलग-अलग माध्यमों से कि ये सोचने लग जाए कि इससे तो अच्छा है कि हम मुसल्मान बन जाए मुसल्मानों को छूट थी और हिंदु उपर कर लग रहा था अब इस प्रकार औरंग जिव का जो अत्याचार बढ़ रहा था स्रीजी ने सोचा कि ये केवल ज्यान से समझे ये आवश्यक नहीं है हम कोशिश करेंगे ज्यान से समझाने की लेकिन अगर नहीं मानेगा तो हमें शक्ती से भी तयार रहना पड़ेगा हमें छ्यत्रिय च्छात्र बल भी चाहिए इसलिए उन्होंने सोचा कि एक राजा के बारे में सुना था जिनका नाम था जस्वन्त सिंग वीर प्रतापी योध्धा थे हिंदू थे और वो ज्यानी भी थे स्रीजी ने सोचा कि यदि वो तार्तम ज्यान ग्रहन करते और क्या पता कि सकुंडल सकुमार की बात कर रहे हैं सकुंडल जो है वो राजाओं में आई ही तो हो सकता है कि इनके अंदर हो तो उनको जगाने के लिए प्रयास किया गया और स्रीजी ने गोवर्धन भट जी को भेजा जश्वंद सिंग के पास अटक नदी को पार करके जो वर्दमान में पंजाब में है अभी तो हो सकता है कि पाकिस्तान में चला गया हो क्योंकि उसम में तो एक ही देश था तो जश्वंद सिंग के पास दो पत्र लिख करके श्रीजी ने भीजवाया, गोवर्धंजी पत्र लेकर के चले गए, पर उनकी अंदर के योकि परमधाम का कोई अंकुर नहीं था, धार्मीक्ता में, अध्यात्मीक्ता में उनकी ज्यादा रुची नहीं थी, उनकी रुची किसं में थी कुष्ती लड़ने में मल युद करने में युद्ध अभ्यास करने में धर्म में बहुत ज्यादा रूची नहीं थी इसलिए उन्हों ने स्रीजी के पत्रों में बहुत अधिक रस नहीं लिया वो चार महिने तक रहे लेकिन जस्वन सिंग की जागरिती नहीं होई और यह वही जस्वन सिंग है आपने इतिहास में पड़ा होगा कि एक बार औरंग जेब के जो कुछ सैनिक थे जंगल में सिकार के लिए गए थे वहां से एक सेर पकड़ के लेके आते हैं बहुत बड़ा औरंग जेब हस्ते वह गयता है कि मेरे सैनिक जो सेर औरंग जेब संकी था तुनर्क मिजाजी उसने कह दिया कि तुम्हारे से मेरे सेर की लड़ाई होगी अगर तुम्हारा सेर हार गया तो मैं तुम्हारी गर्दन को उड़वा दूगा जस्वन सिंग ने कहा ठीक है दिन निश्चित हुआ सेरों की लड़ाई खुले में तो हो नहीं सकती तो बड़ा पिंजरा मगवाया गया उस बड़े पिंजरे में औरंग जेब का शेर पहले से ही था अब जो दिन निश्चित हुआ उस दिन जस्वन सिंग अपने लगभग बारह वर्ष के बेटे पृत्वी सिंग के हाथ पकड़ करके आते हैं औरंग जेब बच्चा लगभग और इसको सेर से लड़ाने के लिए आया है खैर मुझे क्या औरंग जिब का क्या जा रहा था उसने का ठीक है सर तो तो वही रहेगी अब पिंजड़ा खोल करके पृत्वी सिंग को पिंजड़े के अंदर डाल दिया गया है अब पहले तो इतने छोटे स पिंजड़े बालक को देखकर के सेर पीछे हट गया क्योंकि देखो शेरों की जो भिन्ने भिन्ने प्रजातिया है एक तो होता है बाग जिसको अंग्रेजी में टाइगर बोलते हैं जो शेर है वो लायन है जिसके बाड वोते हैं बड़े बड़े तो जो बबबर बबर सेर है जिसको हम जंगल का राजा कहते हैं वैसे तो पता नहीं किसने राजा बनाया किसी ने भी बनाया फैर जो भी मानता हो आक्रमन करेगा या फिर भूखा होगा तो आक्रमन करेगा वरना बहुत जल्दे वो किसी को भी नहीं छेड़ता है और बच्चा देख करके एक बार तो वो देखता रहे गया और पिछे हट गया लेकिन बाहर से सैनिकों ने भाले उसको चुभाने शुरू किया और अंग्जेब के आदेश पर अब सेर तो सेर है तो उसने जोर से गुर्रा हट की पृत्वी सिंग ने भी तलवार निकाल ले अब जश्वन सिंग कहते हैं कि बेटा क्या तुझे यही सिखाया है हमने सेर निहत्था है और तू हत्यार लेके लड़ रहा है हमारे जैसे होते तो सोचते पताने कैसा बाप है सेर के साथ निहत्था बीड़ आ रहा है पर कहीं न कहीं कोई न कोई तो आत्म विश्वास रहा होगा ना बेटे पर खुद के पालन पोशन पर अब विश्वास रहा हो बहुत देर तक गुथम गुथी होई, उसके बाद थोड़ी देर के बाद में प्रत्वी सिंग ने सेर का जबड़ा पकड़ा, एक हाथ से उपर वाला जबड़ा, दूसरे हाथ से नीचे वाला जबड़ा और बीच में से ऐसे फाड़ दिया जैसे कि कोई पूराने कपड़े क को भाड़ता है, नाम प्रत्वी सिंग है, उम्रे बारवर्थ, जश्वन सिंग का पुत्र है, औरंग जेव सोचता है कि ये 12 साल की उर्व में सेर को मार सकता है, बड़ा होगा तो मेरे राज्य के लिए खत्रा होगा, क्योंकि मैंने पहले कहा ना, औरंग जेव बहुत शक् वो किसी भी तरह से अपने उपर कोई खत्रा आने नहीं देना चाहता, अब वैसे अगर मरवा देता, तो जश्वन सिंग विद्रोह करते, इसलिए उसने कूट निती अपना है, और अफगान जो थे, अफगानी पठान, जो औरंग जेव का विरोध कर रहे थे, विद्रोह क कर रहे थे, उनका दमन करने के नाम पर उसने अफगानिस्तान भेज दिया, जश्वन सिंग को, और इधर छल पुर्वक जहर दे करके पृत्वी सिंग को मरवा दिया, और ये खबर जब जश्वन सिंग ने सुनी, आप सोच सकते हैं, कि जिसका बारह वर्ष का पुत्र, जो इतना वीर हो, हो नहार हो, जिस पर एक पिता को इतना ज्यादा घुरूर हो, गर्व हो, और उसकी मृत्यू की खबर पा करके, पिता अंदर से तूट जाएगा, जश्वन सिंग भी अंदर से तूट गए, उसका सदमा उनको इतना ज्यादा लगा, कि वो उससे उबर नहीं पाए, और उनकी भी बीमारी से मृत्यू हो गए, तो ये वो जश्वन सिंग है, और वो औरंग जेव है, दोनों के विशे में जानना आवस्यक है, इसके लिए थोड़ा साब को इतिहास पढ़ने के आवस्यक्ता है, हमारे बितक में केवल जश्वन सिंग को संदेशा भिज जवाने का प्रसंग है, हाँ, चोंकि अध्यात मिक्ता नहीं थी, और परमधाम का उंकूर नहीं था, तो उन्होंने स्री जी के स्वरुप की पहचानन नहीं की, अब इधर स्री जी अभी मेरता में ही है, मेरता में जब हैं, एक दिन रास्ते में चल रहे थे, तो वहाँ एक मस्जिद थी, मस्जिद की मिनार पर चड़ करके, एक मुला ने आवाज दी, जिसको कलमा कहते हैं, कुछ लोग बांग देना कहते हैं, पहले बोलते थे, तो उसने आवाज दी, और कहा, ला इल्लाह इलिल्लाह मुहम्मदुर रसुल ल्लाह, स्री जी साब ने ये बात सुनी तो उन्हेंने विचार किया इस विशय पर, कि इसका अर्थ क्या है, ला का अर्थ होता है, नहीं, इल्लाह का अर्थ होता है, है, और इलिल्लाह का अर्थ होता है, कि जो इल्लाह से भी जो परेह अलग है, कहते हैं, ला का अर्थ नहीं, इसका मतलब हो गया, कि जिसको गिता म च्छर ब्रह्मन कहा गया है या च्छर पुरुस कहा गया है इलाह जो सत्य है सत्ता का स्वरूप है जिसको गिता अक्षर कहती है गुटस्त अक्षर उच्छते और इलिल्लाह जो है वो है अक्षरातित तो इसका मतलब क्या हो गया ला इल्लाह व इलिल्लाह कह करके छर अक्षरोर अक्षरातित की बात की तो स्रीजी कहते हैं कि देवचंद्र जी ने जो बात कही थी कि देखो कुरान में भी बातें तो वही लिखी है पर मुसल्मान में जो कटरता है सांप्रदाई कटरता जिसके करण वो किसी और को कुरान पढ़ने नहीं देते थे अब स्रीजी ने जब ये बात सुनी बात सुनते सुनते उनके हृदे में अब कतेब पक्ष का ज्यान प्रकाशित हो गया कुरान की सारी बाते उनके अंदर से खुलने लगी कभी कभी लोग बाग कहते हैं कि यहां से अक्षर ब्रम की आत्मा ने प्रविस किया और कुरान के रहस्य स्रीजी खोल पाए ऐसा कहना कहीं न कहीं नादानी है नादानी क्यों क्योंकि वानी की आधार पर जो नब्बे हजार हरूफों में बात हुई वो किस-किस के बीच में हुई राजी और अक्षर के बीच में अक्षर की सूर्ता जब आई मुहमद सहाब के रूप में तो आयतें लेकर के आने वाला कौन है वो सक्ति कौन सी है जिसको हम जोस की सक्ति कहते हैं इबरिल कहते हैं कि नहीं तो क्या कुरान का ग्यान कहने के लिए अक्षर का होना जरूरी है जबराइल कह सकता है कि नहीं कह सकता है राजजी कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हैं जिन्होंने बात की वो भी उस्तन में विराजमान है जो बात लेकर के आया आयते लेकर के आया वो भी विराजमान है तो ये जरूरी नहीं है कि अक्षर ब्रह्म जब तक नहीं आते तब तक कुरान का ग्यान नहीं कहा जा सकता वास्त विक्टा ये है कि हर कार्य का एक उचित समय होता है कहते हैं ना कि माली सीचे सौ घड़ा रितु आवे फल होए इससे पहले आवज्षक्ता ही नहीं थी पर अब क्योंकि दिल्ली जाना है औरंग्जेब को समझाना है कि तो धर्म के नामपर जो कर रहा है वेच बुसा भासा के नामपर जो कर रहा है वो कुरान की आधर पर ही गलत है मुहम्मद साहब ने ऐसी कोई शिक्षा नहीं दी है तो अब आवश चेकता है इसलिए प्रगट हो रहा है तो यहां से अब अक्षर ब्रह्म की भी लिला प्राराम होती है और उन्हें महामती की शोभा मिलती है महामती किसे कहते हैं और यह महामती की शोभा किसको मिली है इंद्रावती जी के आत्मा को प्राण्नाजी महामती नहीं है किसको शोभा मिली है स्रीधनी जी को जोश आतम दुलहिन नूर हुकम बुध मूल वतन यह पाँचों मिल भई महामत वेद कतेबो पहुँची सरत राजी का जो जोश है जिब्रिल जागरित बुद्धी है अक्षर की सूर्ता है श्यामाजी है और राजी का आवेश है इस प्रकार राजी, श्यामाजी, अक्षर, ब्रह्म, अस्राफिलो और जब्राईल इस तरह से आप समझ सकते हैं तो यह जो पांचो शक्तियां मिल करके उन्हें महामती की शोभा मिलती है इससे पहले स्रीदेवचंद्र जी के द्वारा दिया गया जियान ही प्रकट हो रहा था हिंदु पक्ष की ही चर्चा चल रहे थी पर यहां से कतेव पक्ष की भी चर्चा चलती है और अब क्या कहते हैं कि कहों एक दीन आदम मानो मात्र का जो धर्म है एक मात्र धर्म उसकी आगे बात होगी किवल सांप्रदाइक हिंदु पक्ष की बात नहीं होगी किवल कटर मुसल्मानों की बात नहीं होगी जो भी बात होगी वो कैसी होगी संपुर्ण मानो मात्र के कल्यान के लिए जो बात होगी, वो होगी क्योंकि संप्रदाय के नाम पर भाशा के नाम पर वेश भुशा के नाम पर जो भी भेद है, वो कैसा है? ये भावगोलीख है लेकिन परब्रम इन सब के बंधन में नहीं है परमात्मा भाशा के बंधन में नहीं है एक हिंदू ये सोचता है कि मैं सस्कृत सिखूंगा तो परमात्मा को जान जाऊंगा तो भी गलत है मुसल्मान सोचता है कि परमात्मा को जानने के लिए पाने के लिए अरभी सीखना जरूरी है वो भी गलत है परमात्मा किसी भाषा के बंदन में नहीं है, ये सभी भाषा हैं तो बाद की है, हाँ, वेद देववाणी है, संस्कृत जो है, वो देववाणी है, देवभाषा है, सृष्टी के प्रारम में आया है, पर परमात्मा से बात करने के लिए आपको संस्कृत भी नहीं चाहिए, हाँ वेद समझने के लिए चाहिए नहीं परमात्मा से बात करने के लिए आपको अर्वी का जियान होना ज़रूरी है भले ही आपको अर्वी आती हो रही है आती हो पर परमात्मा को वो तो बिना बोले आपकी बात समझ जाता है क्या उसके धाम में कोई विशेष भाषा है? क्या अर्भी है वहाँ पर? अर्भी भाषा कहां से आई होगी? कही न कैसे तो आई होगी? सबसे पहले सस्कृत भाषा थी वैदिक सस्कृत वैदिक सस्कृत से लोकिक सस्कृत बनी लोकिक सस्कृती से पाली और प्राकृत भाषा का निर्माण हुआ फिर जैसे-जैसे लोग अलग-अलग जगहों पे जाते गए भाउगलीक परिष्टितियां बदलती गई दूर-दूर होते गए भासाइं भी थोड़ी-थोड़ी बदलती गई एक कहवत कही जाती है कि कोश कोश पर बदले पानी चार कोश पर बानी चार कोश पर भाषा बदल जाती है एक ही सस्कृत भाषा को अलग-अलग इस्तान पर अलग-अलग रूप से बोला जाता है पर भाव तो वैसा ही होता है और वही जहां अलग-अलग रूपों से बोले ज जाती है तो धीरे-धीरे हम उस भासा को बदल देते हैं जैसे मान लीजिए कि हर भासा में सस्कृत की कोई न कोई शब्द मिलेंगे हर भासा में इसका मतलब क्या हुआ कि सस्कृत सभी भासाओं की जननी है यहां तक कि जैसे मुसल्मान नमाज कहते हैं मैंने अभी कुस दिन पहले ही एक मुसलिम प्रवक्ता से ही सुना था कि नमाज जो शब्द है वो सस्कृत का है उन्होंने संदी विछेद करके बताया एक शब्द है नम नम मतलब जुकना और आज किसको बोलते हैं आज मतलब बकरा नहीं आज का आर्थ होता है जो ब्रह्म अ ये अर्भी के विद्वान है जिन्होंने ये बात कही है तो हर भाषा में सस्कृत के शब्द मिलते हैं आप अंग्रेजी में देख लीजिए जैसे सस्कृत में पुत्री को बेटी को कहा जाता है दुहिता दुहिता का जब आप रूप चलाते हैं तो दुहितर होता है दुह पीटर होगा फिर वहाँ से अपभध्रंच होते होते वह डॉटर बन जाता है आप सोचिए कि हम सस्कृत में दर्वाजे को दौर कहते हैं अब जब दग को दव उत्चारण करते तो दौर को दौर बोलेंगे वहाँ से दूर हुआ है दर्वाजे को क्या बोलते हैं उसका मतलब होता है क्री का आरथ होता है करणा उससे हिंदी sought to डू-क्रिय करने से और अंग्रेजी में चला गया के ढूंग मतलब करना ठेक हैं पितर से पादर बना मात्रि से मदर इस तरह थे सस्कृत से palabras कि आपको एक नहीं सैकडो शब्द मिल जाते हैं अंग्रेजी में इसी तरह से हर भाषा में आप खोज करेंगे हमारी पुस्तकालाय में एक पुस्तक है एक ग्रंद है इसका नाम है वैदिक संपत्ति इसे आप एक पर पढ़के देखिए पता चलेगा कि हर भाषा की जो जननी है वो सस्कृत है पर परमात्म सस्कृत से भी नहीं पाया जाता है हाँ शस्कृत सीखना हमारे लिए आवश्यक है क्योंकि सस्कृत में ही धर्मग्रंद का गुईय जयान है वेदों के रहस्यों को आपको समझना है सस्कृत जानना आवश्यक है उपनिसे दो Ensuite जो उच्चा ध्यात्मिक बाते की है दर्सनों में उसके लिए संस्कृत जानना अनिवारिया है लेकिन कोई ये कहे कि मैं संस्कृत शीख लिया तो मैं परमात्मा को प्राप करूँगा तो नहीं संस्कृत के वल माध्यम है भाषा है जानने का पाने का माध्यम नहीं जानने में और पाने में अंतर होता है तो स्रीजी ने सरल हिंदुस्तानी भाषा में ब्रम्हवाणी में वेद पक्ष और कतेव पक्ष दोनों के रहस्य को पुला और क्या कहा कि जुदे जुदे नाम गावही जुदे जुदे वेश अनेक जिन कोई जगड़ो आप में धनी सबों काई नाम सारों जुदे धरे लई सबों जुदी रसम सब में उम्मत और दुनिया सोई खुदा सोई ब्रम्ह खुदा भी वही है ब्रम्ह भी वही है पर जो परमपराएं चलती है, परमपराओं के कारण कटरता है, मुसल्मान खुदा के नाम पर कटरता करता है, और जो कुछ करता है, जो गड़वड़ी करता है, वो खुदा के उपर छोड़ देता है, अलहमदुलिल्ला कहता है, अपनी सारी गलतियों की जिम्मेदारी किस पर दे देता है खुदा पर लेकिन ऐसा कुछ नहीं है जो जिस नहीं किया उसका फल तो भोगना ही पड़ता है और जो मुसल्मान ये कहते हैं कि तुम इसलाम के लिए कुछ भी कर सकते हो तुम ये करो वो करो वास्तों में कुरान में ऐसा कुछ नहीं लिखा है कुरान में ये बात इस्पश्ट रुप से लिखा गया है कि तुम जिस प्रकार का करते हो उसका फल तुम्हें मिलता है और यहां के जो मुसल्मान हैं वो समझ नहीं पाते अरब के मुसल्मान इस चीज़ को और अच्छे से समझते हैं अरब के मुसल्मानों में तो छोटी-छोटी कामों के लिए भी बहुत बड़े-बड़े दंड का प्रावधान है वहां चोरी करने पर हाथ काटने का प्रावधान है किसी दूसरे की परिस्त्री का संगत करने पर इसी प्रकार के अंग-भंग का प्रावधान है चोटी चोटी गलतियों पर मृत्यु दंड का प्रावधान है पत्थर मार मार करके हत्या करने का प्रावधान है और वहां तुरंत होता है और यहां के मुसलमान जो आधा अधुरा ग्यान रखते हैं वो सरिया कानूं लाने की बात करते हैं क्योंकि उन्हें ग्यान नहीं वास्तों में सरीयत में भी जो बात लिखी गई है वो इस तरह से कटरता की बात नहीं है उसमें ये बात है कि परमात्मा की इबादत कैसे की जाए प्रार्थना कैसे की जाए एक इंसानियत का वेवाहार किस प्रकार से की जाए अपना जीवन या अपन किस प्रकार से की जाए इस प्रकार की बाते हैं शरा में लोगों ने लेकिन व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए इसलाम को भी बदनाम कर दिया है और हिंदू मत में भी अभी प्रारम में मैंने बात की थी कि पहले वेद पढ़ने क प्रचलन था, फिर प्रस्थांत रही, फिर पुराण, जैसे ही वाम्मारगी आये, हिंदूओं में क्या किया, वेद के नाम पर बली प्रथा चली, दर्शन का विद्योदय भाष्य करने वाले एक विद्वान हुए हैं, उनका नाम है स्वामे विद्यानन सरस्वती, उन्होंन अपने दर्शन के व्याख्या में प्रारह में एक बात लिखिये, वो कहते हैं कि कुछ दिन पहले मैं एक संकराचार्य जी से मिला था, और उनसे मैंने कहा कि आप सरकार के सामने गो हत्या पर प्रतिबंद के विशे में बात क्यूं नहीं रखते हैं, तो जानते उन संकराच चारे जी ने क्या कहा, उन्होंने जवाब दिया कि जब वेद में गो हत्या का प्रावधान है, तो मैं मना कैसे कर सकता हूं, तो गो हत्या के निशेद में वेद के बहुत सारे मंत्र उन्होंने दिखाए, विद्यानन सरस्वती जी ने, तो कहते हैं कि ये तो खाने के लिए मना किया है पर यज्य में आहूती दे सकते हैं सोचे ऐसी सोच आई है सोचे कि संकर आदी संकराचारे जी के गद्धी पर रहने वाले गद्धी पर बैटने वाले संकराचारे जी की बुद्धी इस प्रकार की हो सकती है तो सोचे कि हिंदुत्व में भी कहां तक का आडंबर आ आया है वाम्मार के कारण तो अध्यात्मक को उचित प्रकार से न समझने के कारण हिंदुओं में बली प्रथा सती प्रथा छुवा छूत जन्मना जाती व्यवस्था इत्यादी है सोड़सो पचार पुजा है विभिन तरह के कर्मकान है इसी प्रकार मुसलमानों में सरीयत है तीन तलाग है हलाला है ऐसी ऐसी कूप रथा है कूव व्यवस्था है जिनका निवारण कौन कर सकता है अगर कोई ब्रह्मान में ऐसा है जो इनका निवारण कर सकता है तो वह है प् प्रणाजी की वाणी सरल हिंदुस्तानी भाषा में होने से हर कोई समझ सकता है स्रीजी क्या कहते हैं वाणी में कि सब को सुगम जानके कहूंगी हिंदुस्तान मैंने हिंदुस्तानी भाषा में इसलिए कहा ताकि सरलता पुर्वक हर कोई समझ सके और जब अध्यात्म के गहन रहस्य को कोई सरलता पुर्वग समझेगा तो विवाद सारे समाप्ध हो जाएंगे तब सुख शितल करू संसार का जो नारा है वो घटित होगा अन्यथा ये जो संप्रदाई कटरता की धार्मिक कटरता की आधी है यदि समय रहते इसको नहीं रोका गया तो कहीं न कहीं संसार जो है वो तृतिय विश्व युद्ध की तरफ आगे बढ़ रहा है इससे पहले भी जितने जितने युद्ध हुए जितनी जितनी हत्या हुए वो धर्म के नाम पर ही हुई है धर्म के नाम पर सबसे अधिक लड़ाई है जबकि धर्म क्या है शांती का मार रहा है और वही दुनिया में सबसे अधिक अशांती फैला रहा है तो कारण क्या है? मूल विशय के ज्यान का अभाव तो प्राणना जी क्या कहते हैं? कहो एक दीन आदम आदम अर्थात मनुश्य सभी मनुश्यों का एक धर्म इस्थापित होगा आज तो क्या है? अवस्था कहते हैं कि मानने वाले जो राम के उन्हें इसलाम से बुआती है मानने वाले जो इसलाम के उन्हें भगवान से बुआती है कौन चलेगा या खुदा तेरे नक्से कदम पर यहां इंसान को इंसान से बुआती है सब एक दूसरे से घ्रिना करते हैं और घ्रिना करने का कारण भी दिखता है क्योंकि मुसल्मानों ने क्या किया है हिंदू के साथ अत्याचार और एक नहीं अने को ऐसे दर्जनों सैकडों ऐसे उदाहरन देखने को मिलते हैं इतिहास मंदिर तोड़ने से लेकर के कर लगाने से लेकर के जबरन धर्म परिवर्तन से लेकर के विभिन और हिंदू ने क्या किया है वाम्मार्ग के आधार पर वेद उपनिशत आधी का पढ़ना छोड़ने के बाद उन्होंने स्वयम के उपर ही अत्याचार किया है यहां तक केवल गीता ही पढ़ते रहते गीता को ही आत्म साथ करते तब भी कोई व्यक्ति भारत वर्ष में बाहर का संप्रदाय आकर क के प्रचारित नहीं कर सकता था तलवार के बल पर भी नहीं कर सकता था क्योंकि गीता कहीं न कहीं सब को एक जुट रखती सब को करमठ बनाती और सब को धर्मयुद के लिए प्रेरिद करती लेकिन ऐसा नहीं हो पाया तो इसलिए स्रीजी ने सब को अहवान किया अब यहां से आगे कतेब पक्ष की बात आएंगी काफी सारी लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि स्रीजी ने मुसल्मानों के पक्ष में बात किये श्रीजी ने तो वास्तविक सत्य बताया स्रीजी ने मुसल्मानों का पक्ष लेकर के बात नहीं कि स्रीजी ने मुसल्मानों को उनकी गलती दिखाई उससे पहले तक तक और यहां तक कि श्रीजी की ही क्रिपा से पारह सुंदर साथ औरंजेब के दर्वार में जाते हैं और वहाँ जाकर के चुनोती देते हैं कि तुम शरीयत के नाम पर गलत कहर रहे हैं तुम गलत तरीका अपना करके धर्म परिवर्तन कर रहे हो तुम इसलाम के नाम पर कुरान के नाम पर दूसरों पर अत्याचार कर रहे हो ये धर्म नहीं है ये इसलाम नहीं है मुसल्मानों को वास्तविक इसलाम श्रीजी ने सिखाया उन ब्रह्मुनियों ने सिखाया क्योंकि इसलाम का शाब्दिक अर्थ भी होता है शांति का मार्ग है सब्दार्थ शांति का मार्ग पर इस दुन्या में अभी अगर सबसे ज़्यादा कहीं असानती है तो यहीं पर है इन ही के द्वारा हो रही तो अब स्रीजी ने कतेव पक्ष के उपर रुची ली रुची इसलिये ली क्योंकि औरंग जिब को बताना है मान लीजिये कि अगर किसी इशाई व्यक्ति से सास्त्रार्ट करना हो इसाई व्यक्ति को उसकी गलती बताने हो तो बाइबल का ज्यान होना ज़रूरी है की नहीं इसी तरह से कुरान का ज्यान होना हर हिंदू के लिए निवारी है मैं ऐसा इसी लिए कह रहा हूँ ताकि वो समझ जाय की वास्तों में मुसलमान जो कुरान के नाम पर इसलाम के नाम पर करते हैं वो कितना नाजायज है और कितना गलत है तो स्रीजी ने हिंदूओं को एक हथियार दिया है ब्रह्मावाणी की रुप में कई लोग हमारे समाज में सनन्द, खुलासा, मारिफत सागर ऐसे क्रंथों पर प्रतिबंद लगाने की बात करते हैं कहते हैं कि इनको नहीं पढ़ना चाहिए इनमें तो इसलाम की बात की है इसलाम की बात की है तो क्यों की है वो तो देखो इसलाम की वास्तविक्ता बताई है और सच्चा ही जानना तो सबका फर्ज है आप किसी को गलत कैसे बोल सकते हो जब तक आपको उसका पता ही नहीं कि कहां गलत है मान लिजे कि आपने कह दिया कि तुम तो गलत इसलाम को मानते हो वो कहेगा कि कहां पर बताओ आपके पास ग्यान ही नहीं होगा तो कैसे बताओगे इसलिए स्रीजी ने हिंदूओं को खुलासा, सनन्द, मारिफत सागर, कयामत नामा की रूप में हथियार दिये हैं अगर कोई सुन्दर साथ इसको बहुत अच्छे से पढ़े तो हर मुसल्मान से बात कर सकता है कि तुम यहां पर गलत हो इसलिए इन ग्रंथों का आवतरन हुआ है अब क्यूंकि अभी तो आवतरन नहीं हुआ है आगे जाने के बात होगा मैंने तो उसकी थोड़ी सी भूमी का बताई अब स्रीजी ने आकर के लालदास जी को ये बात बताई लालदास जी से कहते है कि लालदास आज राजी की मुल सरुप की कृपा से मेरे मन में ये बात आई मेरे हृदे में ये बात प्रगट हुई कि कुरान में तो मुल रूप से देखा जाए तो परमधाम की बाते हैं जिसे उपनिशद दिव्य ब्रह्मपूर कहते हैं उसे ही कुरान अर्शे आजम कहता है जिसे चौदह लोग कहा गया है उसे वो चौदह तबक कहते हैं इसी तरह से कुरान में परमधाम के होजकोसर की बात है, रंगमहल की बात है, अक्षर अक्षरातीत की बात है, च्यरब्रम की बात है, लेकिन मुसल्मान उसको गुप्त रखते हैं और अर्थ का अनर्थ करते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि अब हमें औरंजिप के पास जाना हो सकता है और श्री देवचंद्र जिनी तो पहले ही सकुंडल और सकुमार के आने की बात कि थी कहीं ऐसा प्रतीत होता है कि यह इसी में है शकुमार की आत्मा इसी में है यह विचार करके अब स्री जी मेरता से सुन्दर साथ से विदा लेते हैं और विदा लेकर के गोकुल पहुंचते हैं गोकुल से मतुरा और मतुरा से आगरा होते हुए आगरा में कुछ दिन ठहरते हैं और पहुंचते हैं दिल्ली अब दिल्ली में जो सुन्दर साथ सूरत से साथ में चल रहे थे वो त जिनका नाम यहां पर वर्णित है इस्वर दास है मलुक चंद है इसी प्रकार दिल्ली में चर्चा करते समय सेख वदल जी जो मुस्लिम है पर स्री जी की चर्चा सुनने आते हैं इसी प्रकार अनंत राम है तुलसी बिहारी दास मकुंद दास जिन्होंने सुरत में तार्तम लिया था वो भी स्री जी के चरणों में आते हैं मेरते से रामचंद आते हैं कुछ दिनों तक स्री जी की संगत में रहते हैं उसके बाद पुनह वापस लौट जाते हैं इस प्रकार जो गोवर्धन जी अटक गय थे जस्वन सिंग की जागनी के लिए वो भी वापस लौट आते हैं और लाल दरबाजे में आ करके गंगाराम की दुकान पर ठया थे गंगाराम की दुकान में उन्होंने सबसे पहले तो क्योंकि जहां-जहां भी जाते हैं अच्छे लोग जहां जाते हैं वो अपनी किया गोवर्धन जी से और फिर गंगा राम जी ने आसा जीत वकील को ये बात सुनाई जुन को ये बात अच्छी लगने लगी हाँ ये अलग बात है कि बाद में उनका विश्वास जो है वो डावाडल हो जाता है इस प्रकार आसा जीत फिर नैंसुक महाजन इन सब की जागन कर रहे हैं एक दिन दिल्ली में एक जो उर्दू बाजार है वहां भूम रहे होते हैं तो वहां गरीब दाह जी मिलते हैं अब गरीब दाह जी तो सुन्दर सा थे उनको गोवर्धन जी पहले से पहचान रहे हैं जाकर के पूछते हैं कि स्रीजी कहां पर है तो उन्होंने स् बाट के लुट आगे स्वाएँ पाइ ऊपने स्थान पर आते हैं और श्री जी को खबर दे देते हैं कि गोवर्धन जी अटक पार से आ गहे हैं इस प्रकार गोवर्धन जी अब उन्होंने जिन जिन की जागनी करी हैं उन सब सुन्दर साथ को लेकर के श्रीजी के चरणों में आते हैं और इनकी जागनी और साथ में अटक के पार जहां गए थे जस्वन सिंग उनके यहां जो जो भी बात होती है वो सारी बात बताते हैं इस प्रकार उस हवेली में श्रीजी छे महीने तक रहते हैं छे मैने वहां रहने के बाद दिल्ली में ही लाल दरवाजे में पहुंचते हैं और वहां आ करके अब औरंग जेब के लिए चिठी लिखते हैं और उन चिठी में 22 प्रशन लिखे जाते हैं अब उस प्रशन को किस-किस ने मिल करके लिखा उन प्रश्णों में क्या-क्या बातें लिखी औरंग जेब जैसे कटर मजहभी उनमाद लिए हुए विक्ति तक संदेश पहुचाने की हिम्मत की इस प्रकार की यहां योजना बनाते-बनाते अब स्रीजी हरिद्वार पहुचे आगे हरिद्वार पहुच करके वहां पर क्योंकि महाकुम का मेला लगने वाला होता है महाकुम का मेला क्या है? क्यूं लगता है? कितने वर्शों में लगता है? वहां पर इतने बड़े-बड़े जो सादू संताय होते हैं उनके साथ स्रीजी का सास्त्रार्थ होता है सभी संप्रदायों के आचारिय शास्त्राख में हार मान के उनको विजय अभिनत बुद्धनिश कलंग स्वरोप मान लेते हैं ये स्थो सारी वितक है किस प्रकार घटित होती है इनको सुनेंगे हम कल अभी के लिए समय पुरा होता है दिली तक पहुँचे हैं हम अभी के लिए चोपाई दो राते हैं इन हवेली में आप मास छह रहे तहां से लाल दर्वाजी को ले चला उतके बोलुष्री प्राणनाथ बोलुष्री सत्गुरु महाराथ